नमस्कार दोस्तों, KARMAPLUS में आपका स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि SCIENCE AND TECHNOLOGY का हम लोग एक नया सब्जेक्ट के साथ हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं। आज science tech का दो, दोस्तों दूसरा क्लास है, ठीक है ना। तो science tech के अंतर्गत जो हम लोग पढ़ रहे हैं आज स्पेस साइंस पढ़ेंगे। स्पेस साइंस का ये नेक्स्ट वीडियो है, ठीक है ना। इसके अंतर्गत जो हम लोग स्पेस साइंस के जो हम लोग पढ़ रहे हैं वो जो टॉपिक का नाम है ऑर्बिट पढ़ेंगे, ठीक है ना। ऑर्बिट जो ऑर्बिट जो पढ़ेंगे दोस्तों, ये यहाँ जनरली हम लोग जो पढ़ रहे हैं ये UPSC, ठीक है, और जितने भी STATE PCS है, ठीक है ना, उसके, उसके रिगार्डिंग में पीटी प्लस मेंस का पूरे तरीके से आपको पढ़ाया जाएगा, ठीक है ना। इसमें किस तरह पढ़ेंगे हम लोग, इसमें पहले हम लोग पढ़ेंगे स्टैटिक्स पोर्शन, ठीक है, उसके बाद हम लोग पढ़ते हैं डायनेमिक, ठीक है ना। उसके बाद जो हम लोग करंट, जो करंट है ना, जो भी है, जो भी न्यूज में रहा है उसको लेकर हम लोग कवर करेंगे, ठीक है ना। आज जो हम लोग अच्छा पढ़ेंगे उसको जिन हम लोग पढ़ेंगे ऑर्बिट, क्योंकि ऑर्बिट है जो पूरे space technology का पूरे एक पिलर है, ठीक है ना। जब तक हम लोग ऑर्बिट नहीं समझेंगे तब तक हम लोग को क्लियर बात नहीं बनेगी, ठीक है ना। तो ऑर्बिट को समझने से पहले हम लोग समझते हैं पहले कि ऑर्बिट है क्या, ये किस प्रकार वर्क करता है, इसको हम लोग समझते हैं, ठीक है ना। चलिए देखते हैं ऑर्बिट। दोस्तों ऑर्बिट को हम लोग जनरली कक्षा बोलते हैं हिंदी में, ठीक है ना। अब देखिए ऑर्बिट क्या है, एक पाथ है। क्या है, पाथ है, जो क्या कर रहा है, ये मूव कर रहा है। क्या कर रहा है, मूव कर रहा है। अब जो मूव कर रहा है किसी चीज़ को तो मूव कर रहा होगा, तो कोई ऑब्जेक्ट को, कोई भी ऑब्जेक्ट को क्या कर रहा है, ये मूव कर रहा है। अब, अब मूव जो कर रहा है किस वे मूव कर रहा है, ठीक है ना। इसका वे क्या है, तो इसका वे है कर्व, कर्व्ड, ठीक है ना। ये जो कर्व वे में मूव कर रहा है, ठीक है ना, उसी को बोलते हैं हम लोग ऑर्बिट, ठीक है ना। तो इसको समझिए, एक पाथ है जो मूव कर रहा है किसी ऑब्जेक्ट का, किसी ऑब्जेक्ट के किस वे में, कर्व वे में। तो इसको जनरली हम लोग एक फार्मूला गढ़ सकते हैं। कैसे कर सकते हैं, ये देखिए, जनरली, जनरली कर्व्ड, ठीक है ना, कर्व्ड पाथ इज, ठीक है, नोन एज ऑर्बिट, ठीक है ना। तो चलिए अब इसको देखते हैं कि किस वे में हमको ऑर्बिट को, किस वे में, कौन सा वे में इसको जो मूव करता है, किस ऑब्जेक्ट को मूव करता है और किस तरह कर्व को मूव करता है, इसको हम लोग समझते हैं। मान लीजिए दोस्तों ये सन है, ठीक है, आराम समझिएगा, ये सन है, ओके। अभी मान लीजिए ये प्लैनेट है, समझ रहे ना, ये प्लैनेट है, ठीक है। अब यहाँ एक प्लैनेट है, इसका ये मून है, ठीक है ना।
ये देख रहे हैं मून है। अब देख रहे हैं इस वे में, अब देखो मूव कर रहा है ना कर्व वे में, इस वे में जो मूव करता है जो प्लैनेट का, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, ऑर्बिट। ये क्या हो गया, ऑर्बिट, ठीक है। अब इसका देख रहे हैं, इसका ऑर्बिट क्या होगा, ये इसका ऑर्बिट देख रहे हैं, ये हो गया, ये हो गया ऑर्बिट। ये क्या हो गया ये दोस्तों, ये हो गया मून, ठीक है। ये क्या है आपका कोई प्लैनेट, ठीक है, ये क्या है, ये प्लैनेट। अब देखो यहाँ हम एक चीज़ बता, यहाँ जो बताए थे आपको हम ये एक बता ऑब्जेक्ट, तो object is just like a planet, ठीक है ना। तो क्या हुआ था कि जो ऑर्बिट है ये क्या कर रहा है, ये मूव कर रहा है, ठीक है ना। ऑर्बिट क्या कर रहा है, ये मूव कर रहा है। ऑर्बिट है जो क्या कर रहा है, ये ऑर्बिट है जो क्या कर रहा है, एक पाथ है जो क्या कर रहा है, मूव कर रहा है। किसका, किसी ऑब्जेक्ट का। ऑब्जेक्ट मीन्स यहाँ क्या हम लोग रख दिए हैं, प्लैनेट, ठीक है ना। किस वे मूव कर रहा है, तो कर्व वे में, ठीक है ना। तो इसी को बोलते हैं हम लोग ऑर्बिट। ऑर्बिट समझ में आ गया ना। चलिए आगे देखते हैं, ठीक है। अब आगे देखते हैं, इसको इस तरह समझिए आप, जैसे मान लीजिए ये, ये टोटल हो गया ऑर्बिट, ये क्या हो गया ऑर्बिट, ये कच्चा है पूरा, ये जो देख रहे हो पूरा होल एरिया जो देख रहे हो ना, ये सब पूरा ये क्या है, कच्चा है, ठीक है ना। अब देखिए ये मान लीजिए अपना ये सन है, सन है ना। अब ये देख रहे हो ये प्लैनेट है, तो इसको हम लोग क्या नाम दिए समझाने के लिए, ऑब्जेक्ट दिए थे। अब ये जो देख रहे हो कर्व वे में, अब ये जो कर्व वे में मूव कर रहा है इसी को हम लोग बोलते हैं ऑर्बिट, ऑर्बिट, ठीक है ना, ऑर्बिट। अभी अभी देखो ये कोई भी वस्तु है, इसका देख रहे हो मूव कर रहा है ना, ये हो गया आपका ऑर्बिट। इसी तरह देख रहे हो ये प्लैनेट है, तब ये देख रहे हो इस तरह मूव कर रहा है ना, इसे बोलते हैं हम लोग ऑर्बिट। जनरली जितना ही फेनोमिना देख रहे हो आप, इस तरह देखो मूव कर रहा है, ये हो गया ऑर्बिट, ठीक है ना। चलिए आगे देखते हैं, इसको समझने के लिए थोड़ा सा आसान भाषा समझते हैं कि जो एक शब्द आता है एल ई ओ, ठीक है ना, और टाइप, अब इसमें देख लेते हैं हम लोग टाइप ऑफ ऑर्बिट, ठीक है ना, टाइप ऑफ ORBITS, ठीक है ना। अब मान लीजिए ये, ये क्या हो गया, अर्थ, ये पृथ्वी हो गया, ये पृथ्वी पूरा पृथ्वी हो गया। अब पृथ्वी का, पृथ्वी के आसपास जो ब्रह्मांड, ब्रह्मांड में एक छोटा सा क्या है, प्लैनेट है, ये क्या है, एक है प्लैनेट्स है। इसको हम लोग समझाने के लिए क्या रखे थे, नाम रखे थे, ऑब्जेक्ट रखे थे कि जो क्या अब प्लैनेट है कि किसी मतलब जो ऑर्बिट है जो किसी प्लैनेट को या किसी ऑब्जेक्ट को क्या कर रहा है, कर्व में मूव कर रहा है, ठीक है ना। इस मान लीजिए टोटल अर्थ क्या अपना एक प्लैनेट है, ठीक है ना। अब इस प्लैनेट में बहुत सारा, ठीक है ना, प्लैनेट है, इस ब्रह्मांड में बहुत सारा प्लैनेट है, तो इस प्लैनेट में एक और कोई भी प्लैनेट होगा, जैसे मान लीजिए प्लैनेट है, ये भी एक प्लैनेट है, ठीक है ना। तो इसी का देख रहे हो ये मूव कर रहा है ना, अब ये जो ऑर्बिट है तो जनरली इसका जो भी साइंटिस्ट है इसका नाम दिए हैं एल ई ओ, मतलब लो अर्थ ऑर्बिट, समझ गया ना। ये टाइप में जा रहा है, ठीक है ना, इसको एल ई ओ बोलते हैं, ठीक है ना। उसके बोलते हैं एम ई ओ, ये टाइप ऑफ ऑर्बिट है, ठीक है ना। G E O plus H E O, ये टाइप ऑफ ऑर्बिट है, ठीक है ना। तो इसको हम समझा रहे हैं। उसके बाद जो आएगा, मान लीजिए ये जो, ये जो ऑर्बिट है, ये जो ऑर्बिट घूम मूव कर रहा है, इसको जनरली हम लोग जो बोलते हैं, इसको वैज्ञानिकों ने नाम दिया है M E, M E O, okay. उसके बाद जो नेक्स्ट जो आ रहा है, ये जो ऑर्बिट है, ये जो देख पा रहे हैं आप, ये जो ऑर्बिट जो देख पा रहे हैं आप, ये जो ऑर्बिट देख पा रहे हैं आपको, इसको वैज्ञानिकों ने नाम दिया है, इसका नाम दिया है जी ई ओ, जी ई ओ, जी ई ओ मतलब हो गया आपका कि ये जो सबसे मतलब कि जियो स्टेशनरी ऑर्बिट हो गया, ठीक है ना। एम ई ओ का क्या हो गया, मीडियम अर्थ ऑर्बिट, ओके। और यहाँ ये जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एक जो एक इस वे में जो देख रहे हो आप, ये जो अभी आया है ये स्लाइड, इसको बोलते हैं दोस्तों एच ई ओ, अर्थात हाईली एलिप्टिकल ऑर्बिट, ठीक है ना। इसको बोलते हैं हाईली एलिप्टिकल ऑर्बिट। इसको, इसको चलिए इसको एक आसान भाषा में हम लोग समझते हैं, ठीक है ना। इसको कैसे आसान भाषा समझते हैं, देखिए अब देखिए ये जो, ये जो डेटा इस पर मत जाइएगा, ठीक है ना, क्योंकि ये जब मेंस में, मैं जब लिखवाऊंगा उसमें डिक्टेट करवा दूंगा, ठीक है ना। अब देखिए एल ई ओ, ये, ये टोटल क्या है, ये टाइप ऑफ, टाइप ऑफ ऑर्बिट, ठीक है ना। ये क्या हो गया, type of orbit, L E O, M E O, G E O, H E O, ठीक है ना। ये सब टोटल टाइप ऑफ। अब मान लीजिए दोस्तों ये देख लो अपना अर्थ है ये, ठीक है ना। अर्थ, अर्थ के हम क्या बोले, समीप जो ये जो देख रहे हो, ये जो आप देख रहे हो ये, इसको हम लोग बोलते हैं दोस्तों एल ई ओ, मतलब LEO earth, low earth orbit. क्या हो गया ये, लो अर्थ ऑर्बिट। उसके बाद एम ई ओ, अब देखो ये हो गया दोस्तों एम ई ओ मतलब मीडियम अर्थ ऑर्बिट। अब देखो मीडियम अर्थ ऑर्बिट ये हो गया दोस्तों, देख पा रहे हो, ये हो गया मीडियम अर्थ ऑर्बिट, ओके। उसके बाद है G E O, geo stationary earth orbit. अब देखो ये हो गया जियो स्टेशनरी अर्थ ऑर्बिट। अब देख रहे हो ये जो देख रहे हो आप, ये हो गया जियो स्टेशनरी अर्थ ऑर्बिट, ठीक है।
ओके, अब हो गया लास्टली क्या, H E O. H E O हो गया जो दोस्तों, इसको बोलते हैं हाईली एलिप्टिकल ऑर्बिट, ठीक है ना। ये देखो हाईली एलिप्टिकल ऑर्बिट, ये जो ब्रह्मांड में इस तरह से ऑर्बिट पाया जाता है, ठीक है ना। चलिए अब आगे देखते हैं। अब दोस्तों पहले हम बता चुके हैं कि अब इसको हम लोग देखिए समझाने के लिए तो हम आपको समझा ही दिए हैं, जितना समझाना था आपको लगभग हम समझा दिए, मगर यहाँ समझना ये दोस्तों कि क्या सम जितना समझाए अभी तो आपको ध्यान रहेगा, ठीक है ना। बट चूँकि आपका, मैं चाह रहा हूँ कि आपका एक क्लास जो है नोट्स बन जाए एटलीस्ट कम से कम सौ पेज का, ठीक है ना। इससे क्या होगा कि जब आप एग्जामिनेशन टाइम में होगा, एग्जामिनेशन टाइम होगा, चाहे आप पीटी हो, चाहे मेंस हो, चाहे आपको पर्सनालिटी टेस्ट हो, ठीक है ना, पर्सनालिटी टेस्ट हो, तो तीनों समय कम से कम आपका जब एक कंपैक्ट नोट्स रहेगा, कंपैक्ट जब नोट्स रहेगा तो कहीं न कहीं चीज़ों को इजीली वे में आप RECALL कर पाओगे। ओके, तो ये जाकर आपका मैं समझाने तो मैं समझा ही दिया हूँ, मैं चाहता था यहाँ छोड़ता, मगर मैं चाह रहा हूँ कि आपका एक पीटी और मेंस का एक कंप्लीट नोट्स बन जाए, ठीक है ना। अब देखिए पीटी, इसको आप क्या कीजिएगा, कॉपी लीजिए और इस सब जितना भी लिखा गया ये किसी वे में आप लोग लिखते चले जाइए, ठीक है ना। अब कहता है कि देखिए ऑर्बिट क्या है, किसी भी पिंड की परिक्रमा का एक ऐसा नियमित पाथ, मतलब क्या होगा, रेगुलर पाथ, नियमित पाथ जिस पर कोई अन्य पिंड, ठीक है ना, गतिमान होता हो, ठीक है ना, और बार बार क्या कर, परिक्रमा कर रहा है, मूव कर रहा है, कि पुनरावृत्ति होता हो, उसे क्या बोलते हैं हम लोग, कक्षा बोलते हैं, ठीक है ना। कक्षा का निर्धारण कृत्रिम उपग्रह मतलब आर्टिफिशियल सैटेलाइट, ठीक है ना, के कार्यों के लिए मूलभूत रूप से आवश्यक होता है, ठीक है ना। जैसे संचार उपयोग, संचार मतलब कम्युनिकेशन यूज, कम्युनिकेशन यूज में कौन कौन सा, जीईओ तथा जीएसओ जो भी बताया कक्षा में सर्वाधिक लाभ प्रदान करता है, जो कि पीछे मैं बता चुका हूं। चलिए आगे देखते हैं। दूर संवेदी उपग्रह, ठीक है ना, एलईओ में उचित कक्षाओं का वर्गीकरण मुख्यतः उनके आकार एवं पृथ्वी के दूरी के आधार पर निर्भर करता है। अब जितना बड़ा साइज होगा और जितना बड़ा दूरी होगा उसी के आधार पर निर्भर करेगा। अब जो, जो, जो ORBITS हैं, ठीक है ना, ऑर्बिट है, ठीक है ना, मूलतः दो आकार का होता है, प्रकार नहीं आकार बोल रहा हूँ, एक साइज होता है एक टाइप होता है, ध्यान रखिएगा, कंफ्यूज नहीं करना है। एक साइज है एक टाइप है। तो एक होता है वृत्ताकार सर्कुलर होता है, एक दीर्घ वृत्ताकार, दीर्घ वृत्ताकार होता है, ठीक है ना। चलिए देखते हैं।
ये वृत्ताकार में होता है, देखिए वृत्ताकार में समझिए, संचार तथा दूर संवेदी उपग्रहों को वृत्ताकार कक्षाओं में रखा जाता है, ठीक है ना। अब दूर संवेदी मतलब कम्युनिकेशन प्लस, ठीक है, दूर संवेदी में किसमें रखा जाता है, वृत्ताकार में रखा जाता है, याद रखिएगा, ठीक है ना। जब किसी उपग्रह को ट्रांसफर ऑर्बिट में संप्रेषित, संप्रेषित मतलब सेंड किया जाता है, ठीक है ना, सेंड किया जाता है, तब ऐसी कक्षा को दीर्घ वृत्ताकार कहा जाता है, ठीक है ना। अब दीर्घ वृत्ताकार, ठीक है ना, जो ऑर्बिट हुआ इसका अनुप्रयोग भारत के संचार उपग्रह, संचार उपग्रह मतलब कि कम्युनिकेशन सैटेलाइट के संप्रेषण, संप्रेषण में सेंड से किया जाता है तथा इसका ऑर्बिट को जियो स्टेशनरी ऑर्बिट कहा जाता है, जीटीओ कहा जाता है, ठीक है ना। चलिए आगे देखते हैं। अब देखिए पृथ्वी से ऐसी कक्षा ऑर्बिट को निकटतम बिंदु को पिरेजी कहा जाता है तथा सबसे दूरस्थ बिंदु को एपोजी कहा जाता है। अब मान लीजिए हो गया अर्थ हो गया, ठीक है ना, तो देख इसका डिस्टेंस बात के मतलब कम है, मान लीजिए दस है तो इधर टोटल कितना हो जाएगा, तीस हो जाएगा। तो जो सबसे नज़दीक है ना ये पे, पेरेजी हो गया, और जो सबसे दूर हो गया ओपोजी हो गया, ठीक है ना। और इसकी दूरी कितना हो गया, अपोजी का दूरी हो जाएगा लगभग 180 किलोमीटर, और ठीक है ना। और इसका सॉरी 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 एपोजी है और एपेजी का हो जाएगा लगभग, इसको थोड़ा सा मिस्टेक हो गया, इसको करेक्ट कर लेंगे, ठीक है ना। इसका हो जाएगा एपरेजी, तो लगभग सॉरी इसको कर दीजिए आप, सबसे ज़्यादा दूर है ना, तो इस दूर हो जाएगा एपोजी। एपोजी का मतलब कितना हो गया आपका पैंतीस हज़ार आठ सौ छियासी किलोमीटर, ठीक है ना। ये ठीक कर लीजिएगा। आई हो पी पीएजी हो गया कितना, इसका हो जाएगा टोटल लगभग 180 किलोमीटर। एक बार थोड़ा सा करेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है ना। चलिए आगे चलते हैं। अब देखिए ये अर्थ है तो सबसे नज़दीक है पीएजी हो गया, ठीक है ना, इस कितना हो गया 180 किलोमीटर, ठीक है ना। आई जो सबसे दूर हो गया पैंतीस हज़ार, पैंतीस हज़ार कितना था, पैंतीस हज़ार आठ सौ सात सौ छियासी किलोमीटर हो गया, अपोजी हो गया। क्लियर। चलिए आगे देखते हैं। पृथ्वी से दूरी के आधार पर निम्नलिखित कक्षाएं हैं, ठीक है ना। और जो हम कक्षाएं बताए थे टाइप, ठीक है ना, टाइप किसका बताए थे, ऑर्बिट का, वहाँ हम समझा दिए थे। आप यहाँ चूंकि समझाने से तो होगा नहीं, चूंकि आपको पीटी एमसीक्यू सोल्व करना है प्लस मेंस लिखना है, तो इसलिए आपको यहाँ जरूरी है कि आपको एक कंपैक्ट नोट्स होना चाहिए। अब देखो लो अर्थ ऑर्बिट, पृथ्वी से इसकी दूरी लगभग कितना है, 100 से 1200 किलोमीटर दूर की होती है, ठीक है ना। दूसरा पॉइंट क्या है, यह कक्षा में मुख्यतः पृथ्वी अथवा अंतरिक्ष प्रक्षेपण से संबंधित उपग्रह भेजे जाते हैं, ठीक है ना। क्या होगा, प्रक्षेपण मतलब प्रक्षेपण संबंधी उपग्रह कहाँ भेजा जाता है, एल ई ओ में, ठीक है ना। भारत सहित विभिन्न देशों, ठीक है ना, द्वारा भेजे गए दूर संवेदी उपग्रह, ठीक है ना, तथा स्पेस टेलीस्कोप जी एस ओ में होता है, ठीक है ना। अब देखिए आपको नोट्स कैसे बनाना है। अब यहाँ क्या करना था आपको, मैं थोड़ा सा बताता हूँ आपको नोट्स कैसे बनाना है। मान लीजिए शॉर्ट नोट्स बनाने की जरूरत होता है ना। अब मान लीजिए कि एल ई ओ है, ठीक है ना, एल ई ओ तीन चार पॉइंट निकल के आया। पहला पॉइंट क्या निकल के आएगा, अंतरिक्ष प्रक्षेपण। अंतरिक्ष प्रक्षेपण किसमें होता है, प्रक्षेपण हो गया एल ई ओ में, जहाँ क्या बता रहे ये हो गया। दूसरा क्या हो गया कि दूर संवेदी उपग्रह, तो दूसरा क्या हो जाएगा, दूर संवेदी उपग्रह, ये हो गया। और तीसरा क्या होगा, टेलीस्कोप, टेलीस्कोप। तो इस तरह आपको शॉर्ट नोट्स बनाना है। आप इतना साइड में लिख लेंगे तो समझिए कि आपका ये, ये शॉर्ट नोट्स आपका तैयार हो गया। ये हो गया आपका शॉर्ट नोट्स। इस तरह से आपको शॉर्ट नोट्स बनाना है, ठीक है ना। चलिए आगे चलते हैं। अब देखिए इसको समझिए, एल ई ओ मतलब लो अर्थ ऑर्बिट, ठीक है ना। समझिए, अब मान लीजिए ये इक्वेटर है, ये जो देख रहे हो ये हो गया इक्वेटर, ये हो गया आपका नॉर्थ पोल, ये हो गया आपका साउथ पोल। आज जिसको नॉर्थ पोल साउथ पोल समझ में नहीं आता मैं समझाता हूँ पहले। अब इसका देखिए एक हज़ार से बड़ा, एक हज़ार किलोमीटर बड़ा होना चाहिए। तो ये जो देख रहे हैं आप इसी को बोलते हैं लियो अर्थ ऑर्बिट, ओके। अब देखिए इसको नॉर्थ पोल साउथ पोल समझ में नहीं आ रहा हो तो सीधे क्या मान लीजिए कि इंडिया की मैप है, ओके। अब इसको सीधे ड्रॉ कर देना इस तरह, ये होगा ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, इसी तरह कर दीजिए इसको, ठीक है ना। ईस्ट हो गया, वेस्ट हो गया, नॉर्थ साउथ हो गया। चलिए आगे चलते हैं। अब देखो कहता है कि इसी कक्षा में, ठीक है ना, कहता है एल ई ओ में चल रहा है अभी, एल ई ओ में, ठीक है, एल ई ओ में क्या है, international space station I S O है, ठीक है। इन, मतलब इसी कक्षा में इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन पृथ्वी से लगभग कितना किलोमीटर दूर है, चार हजार किलोमीटर दूरी पे है, ठीक है ना, के ऊंचाई पे, ठीक है ना, अवस्थित है, ठीक है। इसी कक्षा में पाए जाने वाला उपग्रह का जीवन काल अपेक्षाकृत कम होता है, तो इसका जो सैटेलाइट का जो एज है वो क्या है, कम है। तो देख रहे हैं यहाँ एक पॉइंट तीन पॉइंट और बन गया ना। पहली बात तो एल ई ओ में क्या है, इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन है। दूसरा क्या है, चार हज़ार किलोमीटर की ऊंचाई पे है, सॉरी चार सौ किलोमीटर की ऊंचाई पे है। और तीसरा जो इसका सैटेलाइट का एज है अपेक्षाकृत कम है। तो इस तरह आपको साइड में आपको नोट्स बनाते चलना है। अब देखिए एल ई ओ कक्षा में गुरुत्वाकर्षण बल, आप देखो अब ये जो पूछा अपेक्षाकृत कम क्यों है, तो कम का कारण है, देखो बताते हैं क्या कि जो एल ई ओ के कक्षा में गुरुत्वाकर्षण बल की तीव्रता अधिक होती है। इसके संतुलन के लिए उपग्रह सरल रेखीय वेग, अब सरल रेखीय वेग तो सीधा इस वे में चल रहा है, इसको बोलते हैं सरल रेखीय वेग, ठीक है ना। ये हो गया सरल रेखीय वेग, वेग अधिक होना चाहिए, जिस कारण से ईंधन का तेजी से नष्ट हो जाता है। अब इसका कारण क्या हो गया, पहला कारण के, पहला कारण क्या हो गया कि ग्रेविटेशनल फोर्स है, ठीक है ना, वो क्या है, लीनियर है। लीनियर में क्या होगा, अधिक होगा, और इसमें क्या है, फ्यूल का क्या होगा, ये कम हो जाए, तेजी से क्या होगा, कम होगा, तो क्या होगा, ये नष्ट हो जाएगा। पहला रीजन हो गया। अब दूसरा रीजन देखें, अब क्या कर रहा है, ये सब एल ई ओ का ही चल रहा है, ठीक है ना। पृथ्वी के समीप होने के कारण वायुमंडल के प्रभाव उपग्रह सैटेलाइट के सरल रेखीय वेव में अवरोध बनता है, मतलब अवरोध मतलब क्या, गतिरोध उत्पन्न करता है, अवरोधक होता है, डाइवर्जन होता है, ऑर्बिट लॉस हो जाती है, इस संभावना बनी रहता है। तो दो कारण हो गया ना, क्या कारण थे एल ई ओ में, जो कि अब कम सैटेलाइट का एज जो कम होता है उसका दो कारण, एक तो फ्यूल हो गया और दूसरा क्या हो गया, ऑर्बिट लॉस। ये सब चीज़ आपको जो कहीं ना कहीं मेंस में जब लिखोगे तो आपको नंबर बहुत देगा, ठीक है ना। आप अगला जो हम लोग पढ़ेंगे एम ई ओ, ठीक है ना, तो इसको बोलते हैं मीडियम अर्थ ऑर्बिट, ठीक है ना। इसका कितना 1200 किलोमीटर से लेके पैंतीस हजार आठ सौ समथिंग किलोमीटर, ठीक है ना। इस कक्षा में सीमित उद्देश्यों के उद्देश्यों में होने वाले कुछ संचार उपग्रह, कम्युनिकेशन सैटेलाइट तथा अंतरिक्ष अनुसंधान मतलब अंतरिक्ष आर एन डी मतलब मतलब स्पेस आर एन डी के लिए पर्यवेक्षक उपग्रह उपस्थित किया जाता है, निगरानी करने के लिए अवस्थित किया जाता है। यह व्यवहारिक दृष्टिकोण से एक कक्षा का महत्व सीमित माने बहुत कम है, ठीक है ना। तब यहाँ दो पॉइंट निकाल सकते हैं आप। पहले तो होगा कम्युनिकेशन सैटेलाइट, ठीक है, ये जो गया कम्युनिकेशन सैटेलाइट हो गया ये, और दूसरा क्या हो गया, अंतरिक्ष अनुसंधान, ठीक है ना, तो हो गया स्पेस आर एन डी. इस तरह आपको नोट्स बनाते चलना है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। आप ये देखिए अपना अर्थ है, प्लानिट है, ठीक है ना, अर्थ प्लानिट है। यहाँ देख लीजिए क्या है, ये सैटेलाइट है, ठीक है ना, मीडियम अर्थ अर्थ ऑर्बिट, ठीक है ना। तो अब इस एरिया पे क्या होगा आपका, आर एन डी होगा, क्या होगा, आर एन डी होगा। अब प्लस ये जो देख रहे हो सैटेलाइट इस एरिया, इस ये जो देख रहे हो, ये क्या करेगा, मान लीजिए कि ये अपना कोई दिल्ली है, ये मान लीजिए न्यू दिल्ली से है, तो यहाँ से क्या करेगा, सिग्नल भेजेगा ये, ठीक है ना। तो इससे क्या होगा, मतलब कम्युनिकेशन कम्युनिकेशन सैटेलाइट यहाँ काम करेगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अब भाई जी जी ई ओ हो गया, जियो स्टेशनरी अर्थ ऑर्बिट, ठीक है ना। इस ऑर्बिट की दूरी लगभग पैंतीस हज़ार इतना किलोमीटर होती है। इस कक्षा में प्रविष्ट उपग्रहों को पृथ्वी के परिक्रमण ठीक उतने ही समय में होती है, पूरी कर लेती है जितने जितने समय में पृथ्वी अपने अपने अक्ष, ठीक, पर एक घूर्णन पूरा करता है, ठीक है ना। इस कक्ष की विषुवत रेखा से के सापेक्ष कोण लगभग जीरो डिग्री का होता है, याद रखिएगा जीरो डिग्री का होता है। अतः इस कक्ष में प्रविष्ट मतलब भेजा गया कोई भी उपग्रह पृथ्वी के किसी भी बिंदु किसी भी बिंदु के सापेक्ष स्थिर प्रतीत होता है, मतलब स्टेबल, ठीक है ना। अब देखिए इसको, यह है जी ई ओ, ठीक है ना। अभी मान लीजिए ये हो गया आपका बात का मतलब इक्वेटर हो गया, ठीक है ना। और इसका टोटल दूरी कितना हो गया, पैंतीस हज़ार आठ सौ छियालीस किलोमीटर। चलिए आगे चलते हैं। अब इसके बाद जियो सिंक्रोनाइज ऑर्बिट हो गया, इसमें क्या जी एस ओ। अब इस कक्षाओं की दूरी पैंतीस हज़ार इतना से होती है तथा इस कक्षाओं को अधिक से अधिक परिक्रमा पूरी कर लेती कर ली जाती, परंतु इन कक्षाओं को विषुवत रेखा के सापेक्ष कोण जीरो डिग्री का मतलब शून्य होता है, जीरो, ठीक है ना, जीरो होता है। अतः पृथ्वी के किसी बिंदु से उपग्रह दिन के एक सीमित अवधि में, कोई एक फिक्स जो होता है ना, एक सीमित फिक्स्ड अवधि में जो होता है, फिक्स्ड अवधि में दृश्य होता है, मतलब दिखाई देता है, ठीक है ना। अब ये मान लीजिए अभी क्या है, जी एस ओ है, ये हो गया पृथ्वी है। अब ये जो देख रहे हैं ना, डे के किसी भी एक फिक्स्ड टाइम पे ये दिखाई देगा। ये आपका सट, ये हो गया आपका अर्थ। और ये देखिए जियो स्टेशनरी ऑर्बिट हो गया, ये आपका आपका हो गया ऑर्बिट हो गया, देख रहे हैं यहाँ सैटेलाइट है। चलिए आगे देखते हैं। अब ऐसे समझिए, ये अर्थ है, ठीक है ना। आई होगा जी एस ओ हो गया, इस एरिया जी एस ओ हो गया, आई हो गया जी एस ई हो गया, ठीक है। चलिए जी एस ओ का कोण संप्रेषित संचार उपग्रह अपेक्षित जो सैटेलाइट फुटप्रिंट के आधार पे होता है। अब सैटेलाइट फुटप्रिंट क्या है समझते हैं। सैटेलाइट फुटप्रिंट पृथ्वी के उस भाग को कहा जाता है जिसके साथ संचार तथा संवेदी उपग्रह को संपर्क बनता है, ठीक है ना। अब भारत के भारत के IRNSS, ठीक है ना, उपग्रह का फुटप्रिंट भारत तथा इसके सीमा के बाहर 1500 किलोमीटर जो कल पढ़ाए थे के दायरे में आने वाले क्षेत्र है, ठीक है ना। उच्च अक्षांश, ठीक है, हाई एल्टीट्यूड पे अवस्थिति देशों के लिए जीएसओ का कोण भी उच्च होता है, जो हाईली इंक्लाइंड जीएसओ कहते हैं, ठीक है ना, हाईली इंक्लाइंड जीएसओ कहते हैं। अब आगे देखते हैं, अब एच ई ओ हो गया, हाई अर्थ ऑर्बिट, ठीक है ना, पृथ्वी के केंद्र में रहने वाली ऐसी कोई कक्षा जिसकी पैंतीस हजार पैंतीस हजार आठ सौ इतना अधिक की है, इन कक्षाओं को उपग्रह की उपयोगिता अत्यंत सीमित होता है तथा ऐसी उपग्रह का संभवतः अंतरिक्ष अनुसंधान में प्रयोग किया जाता है। मतलब जो आर एन डी की जाती किसमें, स्पेस, स्पेस, स्पेस में आपको रिसर्च एंड डेवलपमेंट किया जाता है। अब देख लीजिए, हाईली वाला जो बताए थे आपको समझाए थे, ये अर्थ हो गया, इसको बोले थे हम लोग एच ई ओ, ये हो गया क्या, एच ई ओ, ठीक है ना। ये देखिए यहाँ एक सैटेलाइट लगा हुआ, यहाँ सैटेलाइट हो गया, आइए अपना अर्थ है हम लोग जिसमें हम लोग लाइफ जी रहे हैं। तो यहाँ जो भी हो रहा है, यहाँ क्या हो रहा है, रिसर्च एंड डेवलपमेंट हो रहा है, ठीक है। और कोई भी तरह समस्या होगा तो यहाँ सोल्व की जाती है, ठीक है ना। Geo sun synchronize, जी, जी, सन सिंक्रोनाइज पोलर ऑर्बिट, ठीक है ना। इन कक्षाओं का पद ध्रुवों के ऊपर से गुजरता है, ध्रुवों के ऊपर से मतलब गुजरता है। जैसे मान लीजिए ये हो गया आपका अर्थ हो गया, ये हो गया, ये ध्रुव हो गया, ठीक है ना। यहाँ के ऊपर से गुजरता था प्रविष्ट उपग्रहों तथा प्रविष्ट उपग्रहों का फुटप्रिंट सौर समय मतलब कि सोलर टाइम के अनुसार बदलता रहता है, ठीक है ना। जैसा टाइम होगा उस अनुसार बदलता रहेगा। एक कक्षाएं विषुवत रेखा के सापेक्ष सौ से नब्बे से नब्बे डिग्री से लेकर सौ डिग्री का कोण बनाता है, ठीक है। अब ये देखिए मान लीजिए, अब क्या बताएं तो आपको ए अर्थ हो गया, ये हो गया आपका पोल हो गया, ये हो गया पोल हो गया, ये नॉर्थ पोल हो गया, ये साउथ पोल हो गया। अब इसको हम ऐसे खींच सकते हैं, तो देखिए ये चला गया, ये हो गया नॉर्थ पोल, नीचे हो जाएगा साउथ पोल। तब देख रहे, ये देख रहे हैं सैटेलाइट है ना, यहाँ जाके ये कौन सा काम करेगा, सोलर टाइम में ये काम करेगा, ठीक है ना, ये इन्फॉर्मेशन गैदर करेगा। ओके, चलिए आगे देखते हैं। आप देखिए इसमें ध्यान रखिएगा कि इनकी दूरी पृथ्वी की सतह से कितना है, 600 से लेकर 1000 किलोमीटर की दूरी पर रखी जाती है तथा इन्हें दूर संवेद, संवेदी और मौसम उपग्रहों के लिए उपयोग कक्षाओं में होता है, ठीक है। और दोस्तों आज का वीडियो हम लोग यहीं तक रखते हैं, ठीक है ना। यदि आपको दोस्तों वीडियो सम-, पसंद आ रहा हो तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, ठीक है दोस्तों। आज तक हम लोग आप, आप आज वीडियो यहीं तक रखते हैं, ठीक है दोस्तों। और आप लोग अपना ख्याल रखें, धन्यवाद।